Hello friends, welcome back to my GK knitting channel. Friends, आज मैं आपके लिए ये डिज़ाइन लेकर आई हूँ। इस डिज़ाइन को डालना बहुत ही आसान है। न्यू बिगनर भी इसे बहुत ही आसानी से अपने अपने sweater पे अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, फ्रंट साइड में भी ये इस तरह से दिखाई देगा और बैक साइड में भी ये डिज़ाइन इस तरह से ही दिखाई देगा। तो ये हमारी फ्रंट साइड है। तो इस डिज़ाइन को डालने के लिए मैंने चार चार के मल्टीपल फंदे लिए हैं और ये छः रो में बनकर तैयार हो जाता है। इस तरह से हमने एक स्टेप दूसरा स्टेप ऊपर ऊपर डिज़ाइन बनाते जाना है। तो फ्रेंड्स, इससे पहले कि हम ये डिज़ाइन बनाना सीखें, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन की फर्स्ट रो हम स्टार्ट करेंगे। तो देखिए फर्स्ट रो किस तरह से स्टार्ट करेंगे। एस स्टिच को सिंपल बुनाई कर लेना है और चार फंदे हमने पीछे धागा करके बनाने हैं। एक, दो, तीन और चार। फिर धागा करना है आगे और चार फंदे आगे धागा करके बुनाई करने हैं। एक, दो, तीन और चार। फिर धागा पीछे करना है। चार फंदे आगे धागा करके, चार फंदे पीछे धागा करके पूरी रो में हमें इस तरह से बुनाई करना है। अब अंदर वाली रो है, इससे भी इस तरह से स्टार्ट करना है। यहाँ पे पीछे धागा करके बनाने हैं चार फंदे जो पहले आगे धागा करके बनाए थे। सेकंड रो में फर्स्ट चार फंदों को जिनको आगे धागा करके बनाया था, अब के बाद पीछे धागा करके बनाना है। चार फंदे आगे धागा करके, मीन्स जो फंदे हमें दिखाई दे रहे हैं हमें उसी तरह से पूरी रो को बनाते जाना है।
लास्ट में आगे धागा करके हैं चार फंदे, एक एज स्टिच है, इसको सिंपल आगे धागा करके बनाना है। तो अब फ्रंट साइड आ गई है। इस तरह से हमने फिर से इनको पीछे धागा करके बनाना है। आगे पीछे धागा करके हमने छः रो बनानी है पहले, तो हम छः रो पहले कंप्लीट करेंगे। फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ तक हमने छः रो फर्स्ट स्टेप की ख़त्म कर ली है। अब हमने नेक्स्ट स्टेप बनाना है, तो नेक्स्ट स्टेप की फर्स्ट रो बनाएंगे। फर्स्ट फंदा स्किप करके धागा करेंगे आगे। तो अब की बार इन फंदों को यहाँ, इन फंदों को यहाँ और इन फंदों को यहाँ बनाएंगे। जो हमने पीछे धागा करके बनाए थे उनको आगे धागा करके बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, चार फंदे हमने आगे धागा करके बनाए। नेक्स्ट चार फंदे पीछे धागा करके बनाने हैं, पहले आगे धागा करके बनाए थे। एक, दो, तीन और चार, तीन और चार। नेक्स्ट फिर से हमने इन फंदों के ऊपर आगे धागा करके बनाई करने हैं फंदे। तो यहाँ से हमारा नेक्स्ट स्टेप शुरू हो जाता है। फिर हमने इनको छः रो तक इस तरह से ही बनाना है। लास्ट में चार फंदे रह जाते हैं, इनको पीछे धागा करके बुनाई कर लेना है, जिनको अब हमने पहले आगे धागा करके बनाया था। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमारा डिज़ाइन ऊपर ऊपर पड़ता जाएगा। इस तरह से हमने इन रो को छः बार बुनाई करना है। छः सिलाइयाँ डालकर हमने फिर से यहाँ वाले फंदे यहाँ पर और यहाँ वाले यहाँ पर इस तरह से ऊपर ऊपर डिज़ाइन चलाते जाना है।
तो फाइनली फ्रेंड्स, इस पैटर्न पे इतना डिज़ाइन अप्लाई कर लिया है। तो ये देखिए, इस तरह से ही हमने हर स्टेप में ऊपर ऊपर डिज़ाइन बनाते जाना है। तो इस तरह से आप किसी भी प्रोजेक्ट पे इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकते हैं। तो आप अपने अपने sweater पे ये डिज़ाइन ज़रूर डालिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए। Thank you for watching my video. Bye.